देखिए, यूं तो देवदास भी अगर आप रेट्रो मूड में जाए ना, उस खांचे में फिट आ जाती है, क्योंकि एक देवदास बनी थी दिलीप कुमार के साथ, और क्या देवदास बने थे वो। वेल, देवदास की याद मुझे क्यों आ रही है? क्योंकि हमारे अरमान भी तो देवदास बन गए हैं अभीरा की जुदाई में। लेकिन एक्सक्यूज मी, जब आप रूही से शादी करने के लिए निकले थे तब आपको ये ध्यान नहीं आया था कि ये पल भी जल्द ही आएगा लाइफ में?
कई दिनों से हम ये देख रहे हैं कि अरमान और अबीरा एक दूसरे के लिए तड़प रहे हैं। दोनों को इस बात का एहसास हो गया है कि हम एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते हैं। अब इसके बावजूद ऐसी कौन सी वजह है कि ये दोनों साथ नहीं रह सकते? क्या रूही से शादी करना इतना ज़रूरी है? अरमान और अबीरा के कोई अरमान नहीं है क्या? एक दूसरे से जुदाई इन्हें बर्दाश्त नहीं है।
मैं इतना घर की चौखट से आकर गई, लेकिन मतलब पहुंच नहीं पाई, हम दोनों मिल नहीं पाए, हम दोनों एक दूसरे से कुछ बोल नहीं पाए। तो मतलब यही है कि पता नहीं हमारा मिलन होगा या नहीं होगा, क्या पता उससे पहले शादी हो जाए।
इधर अरमान का ये हाल है तो उधर अबीरा भी तड़प रही है। इतने दिनों में क्या कभी भी आपने अरमान को शराब के नशे में देखा होगा? नहीं ना, लेकिन आज देख लीजिए। दादी सा की जिद का नतीजा है ये। क्या दादी सा समझ पाएंगी अरमान के दिल का हाल?
आपको एक हैप्पी फैमिली की फेक इमेज चाहिए जो आप दुनिया को दिखाने के लिए हॉल में लगाएं। सबको दिल से खुश देखना चाहती थी दादी साहब। हमने उसे बेइज्जत करके अपने घर से निकाला और जब वो इस घर से चली गई, नौकरी ढूंढने लगी तो फूफा सा ने हर जगह उसे परेशान किया।
गलती उसकी थी, हमने उसे चेक्स दिए थे अरमान, उसने इस्तेमाल क्यों नहीं किए?
उसे आपके पैसे नहीं चाहिए थे दादी साहब, उसे आपका प्यार चाहिए था, इज्जत चाहिए थी, आपका आशीर्वाद चाहिए था दादी साहब।
आशीर्वाद अच्छी बहू को मिला जाता है।
अबीरा परफेक्ट बहू थी।
वहीं अब अरमान की हल्दी हो रही है। भाई बहन नहीं चाहते हैं कि रूही के साथ अरमान की शादी हो। शगुन की हल्दी वो लेकर जा ही रहे थे कि बीच में अबीरा मिल गई और देखिए शगुन की हल्दी पहले उसे लग गई।
हल्दी भी सबसे पहले मुझे ही लग, मेहंदी भी सबसे पहले मुझे ही लगी थी, तो हल्दी भी I guess मुझे ही लगी थी।
अब भगवान का इशारा सब समझ रही हैं, तो भाई दादी सा आप क्यों नहीं समझ रही हैं? आपके जिद के खातिर दो जिंदगी बर्बाद हो रही है, आपको क्या ये नजर नहीं आ रहा है? मुंबई से सोनू शुक्ला के साथ एबीपी न्यूज़ रिपोर्ट।
अब बात करते हैं सीरियल परिणीति की। वैसे फिल्म परिणीति भी बड़ी ही क्लासिक थी, लेकिन यहाँ पर तो भैया नीति है बियॉन्ड क्लासिक। आप यूं तो जा रहे हैं माता के दरबार में वैष्णो देवी, लेकिन अपनी हरकतों से तो यह बाज आ नहीं सकती। तो यहाँ जाते हुए भी इनका एकमात्र यही एजेंडा है कि किस तरह परी को रास्ते से हटाया जाए।
हे माता के दर से बुलावा आया है, परी राजीव और नीति संग परिवार सब पहुंचे हैं माता के दरबार में। अब यहाँ पर नीति के मन में खुरापाती है क्योंकि वो जान गई है कि परी मौका देखते ही सबको सारा सच बता देगी। तो वहीं परी खामोश है क्योंकि वो भी मौके की तलाश में है। अब जब पूरा परिवार यात्रा पर निकला है, पंडित जी ने कहा कि पार्वती माँ के मंदिर के पास जाओ और उनसे आशीर्वाद लो। ऐसे में देखिए पहले नीति गई और परी भी। अब यहाँ पर मम्मी जी ना बाकी के परिवार वालों को रोक कर रख रही हैं, क्योंकि नीति परी का काम तमाम जो करने वाली है। उसने दलजीत को भी बुला लिया है।
नीति और परी की जो टेंशन है वो इन मतलब बिल्ड हो चुकी है, वो नहीं देख पा रही है एक दूसरे को, लेकिन उसके दिमाग में ये चल रहा है कि कब मैं सच बताऊं सबको, और मेरे दिमाग में चल रहा है कि कब मैं इसको थोड़ा अलग से ले जाके इसका काम तमाम कर दे।
अब यहाँ पर नीति का प्लान है परी को खाई से धक्का देने का, लेकिन माता रानी के दरबार में जो जाती हैं उनके साथ कभी अनहोनी नहीं होती है। परी को हमेशा से ही भगवान ने सही रास्ता दिखाया है और उसकी जान भी बचाई है। तो नीति आज तुम कुछ भी कर लो, परी का बाल भी बाका नहीं होगा। और जहाँ तक हमारी सलाह मानो कि यहाँ से निकल लो, वरना आज के दिन ही आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। ABP news report.
जवान बच्चियां हैं, स्पीड है उनके पाँव में। डरा देना, धीरे धीरे चलेंगे। अरे वो हमें ऐसे पकड़ लो। चलिए चलिए चलिए। अरे जोर से बोलो जय माता दी। सारे बोलो जय माता।
ताशु और रणबीर के इस रोमांस को देखकर तो हम यही कहेंगे कि माँ बेटी प्राची और पूर्वी दोनों की लव स्टोरी कुछ एक जैसी ही हो गई है। एक तरफ प्राची और रणबीर का मिलन तो हो गया है, लेकिन इस बारे में अभी तक ताशु को नहीं पता है और वो तो रणबीर के प्यार के सपने देखने में बिजी है। हालांकि ये बात तो हम जानते हैं कि रणबीर सिर्फ प्राची से ही प्यार करता है, लेकिन ताशु को अभी तक इस बारे में नहीं पता है और ऐसे में उसके प्यार की गाड़ी तो तेज रफ्तार से आगे बढ़ रही है।
तो रणबीर और प्राची का जो फेस ऑफ हुआ है ये भी ताशु अनजान है इस फैक्ट से भी, और इसे पता भी नहीं है कि जिस अनजान शख्स के बारे में के बात करता रहता है या फिर सोचता रहता है, जिसे ख्यालों में खोता रहता है, वो एक्चुअली उसकी बेस्ट फ्रेंड प्रियू ही है, जबकि इन दोनों का आपस में फेस ऑफ हो चुका है। तो being very very unaware of the fact that उनके जो हस्बैंड है वो उसी के बेस्ट फ्रेंड को चाहते हैं, वो अपने ख्याली पुलाव तो पकाई जा रही है। वो जब भी कृष्णा से टकराती है या फिर कुछ होता है उसे तो उसके अंदर पता नहीं करंट जैसा लग जाता है।
हाँ, जैसे एक तरफा मोहब्बत होती है तो वैसे ही उसी तरीके से ताशु को भी एक तरफा मोहब्बत है रणबीर के साथ। ताशु ऑब्वियसली अंडरस्टैंडिंग बनने की पूरी कोशिश भी कर रही है, पर at the end of the day वो है लड़की, तो उसके दिल में जो भाव है वो बढ़ रहे हैं।
इधर प्राची की बेटी पूर्वी की कहानी भी कुछ ऐसी ही चल रही है, जहां नहीं मिल पा रहे हैं पूर्वी और आरवी, क्योंकि दोनों के बीच एक बार फिर से मोनिशा आ चुकी है। अब मोनिशा और आरवी आए हैं डिनर डेट पर और इस बारे में पूर्वी को नहीं पता है।
सो ये मोनिशा और आरवी की आज लव एनिवर्सरी है, वो दिन जिस दिन मोनिशा ने आरवी को प्रपोज़ किया था, तो बहुत स्पेशल डे है। और फ़िलहाल मोनिशा आरवी से थोड़ी सी नाराज़ थी, तो मोनिशा ने आरवी को पनिशमेंट दिया कि मुझे मनाने के लिए अब डिनर पे जाना पड़ेगा। हाँ, उन्होंने शायद देख लिया है कि आरवी यहाँ मेरे साथ आए हैं तो कुछ ड्रामा तो होगा।
हालांकि यहाँ आरवी और मोनिशा को केके एक साथ देख लेता है, लेकिन उसे अभी तक मोनिशा और आरवी के रिश्ते के बारे में नहीं पता है। ऐसे में जब उसे उन दोनों का ये सच पता लगेगा तो देखना होगा कि क्या वो अपनी बेटी पूर्वी का साथ देगा। मुंबई से प्रिया धवड़े के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट।
भाई सीरियल भाग्यलक्ष्मी में देखिए ना क्या हो रहा है। कोर्ट सीन है और कोर्ट में किसको ट्रायल पर खड़ा किया गया है, एक नन्ही सी बच्ची को। हम बात कर रहे हैं पारो की। भाई वो लाइट वाला पूरा हादसा क्या हुआ? I mean can you really think कि नन्ही सी पारो किसी को मारने की कोशिश करेगी?
नहीं, गलत है ये। वो ऐसा कुछ नहीं कर रही थी, मेरी बच्ची ने ऐसा कुछ नहीं किया है, वो बहुत छोटी है।
भाई वैसे तो टीवी सीरियल की दुनिया में सब कुछ मुमकिन है, लेकिन जब कहानी लिखी जाए तो थोड़ा तो सोचना चाहिए कि एक छोटी सी बच्ची किसी को मारने की कोशिश कैसे कर सकती है। लेकिन यहाँ तो पारो को गुनहगार साबित करने के लिए मलिश्का ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। आज जुवेनाइल कोर्ट में पारो की सुनवाई हो रही है, जहां पारो के मम्मी पापा दोनों ही इस कोर्ट में मौजूद हैं और लक्ष्मी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि वो अपनी बच्ची को बचा सके, लेकिन मलिश्का ने तो कोर्ट में सबूत भी पेश कर दिया है पारो के खिलाफ।
ग्लास गिरा, जो नीलम मामी के ऊपर ग्लास गिरा उसका इल्ज़ाम पारो पे आ गया है। उसे जुवेनाइल हाउस का जो भी फैमिली कोर्ट होता है उसमें उसकी सुनवाई हो रही है। अब हमें नहीं लगा था कि क्या होगा क्या नहीं होगा, बट सडनली हमें दिखता है कि एक सबूत भी है, एक वीडियो भी है जहाँ पर पारो टायर के नीचे से कुछ खींच रही है और टायर निकलता है और ग्लास गिरता है। तो वो लोग तो प्रिपेयर्ड आके हुए आए हैं कि सबूत के साथ आए हैं, हमारे पास तो ऐसा कुछ है ही नहीं डिफेंड करने के लिए।
भाई इस वक्त तो बस ऋषि और लक्ष्मी को ये सोचना चाहिए कि वो पारो को कैसे बचा सके, लेकिन इन दोनों को तो देखिए ये यहाँ भी शुरू हो गए। अब ऋषि और लक्ष्मी, हमने मान लिया कि आप दोनों को लड़ने का बहुत शौक है, लेकिन फिलहाल तो इन सब को छोड़कर सिर्फ पारो को बचाने पर फोकस कीजिए। मुंबई से प्रिया धवड़े के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट।
दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा और उड़ने की आशा, और उड़ने की आशा में साइली और सचिन दोनों पहुंच गए हैं गांव में। मतलब साइली सचिन के साथ उसके गांव में गई है। और जानते हैं ना आप, गांव में लाइफ कितनी काम होती है, कूल होती है और खूबसूरत होती है। तो बस इन्हीं पलों का आनंद ले रहे हैं ये दोनों।
गांव के खेतों खलियानों में कुछ ऐसा ही मज़ा आता है।
अब देखिए, इस सायली को सचिन अपने गांव में लेकर आया है और गांव में जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत जगह होती है वो होता है खेत खलियान। बचपन की यादों को ताज़ा करने का आज आप सबको मौका मिला है। खेतों में बीज बोना और काम करना, आज ये सब कुछ इस सायली सचिन से सीख रही है और सचिन भी बड़े मन से सिखा रहा है। अब इसी बीच में दोनों को मस्ती सूझी। मस्ती भी कोई ऐसी वैसी नहीं है, बल्कि एक दूसरे पर कीचड़ उड़ाने की। इनको ऐसी हालत में देखकर सच में आज मज़ा ही आ गया है।
सचिन और साइली एकदम मस्ती घुल मिल गए हैं और वो एंजॉय कर रहे हैं वो मोमेंट को, और उसी दौरान <laughs> वो कीचड़ में गिर जाता है, तो मैं भी छलांग लगा देती हूँ कि ठीक है, ये कीचड़ अब मुझ पर फेंकेगा, इससे पहले मैं ही इसके ऊपर फेंक देती हूँ। तो वही कीचड़ से हम खेल रहे हैं, फिर एक दूसरे को क्लीन भी कर रहे हैं। It's more of a friendship type of a relationship that we have now. I think वो एक जो हमारे बचपन की एक मेमोरी होती है जिसमें हम खेलते हैं, मस्ती करते हैं और एक तूने किया ये तो मैं भी करूँगी, वैसा एक सीक्वेंस है हमारा और बहुत प्यारा आया है। I think you all will love it.
इस सचिन का गांव बहुत ही खूबसूरत है। अब इस खूबसूरत से गांव में अगर इन दोनों को प्यार का एहसास हुआ तब तो भाई सोने पर सुहागा हो जाएगा। अब हम तो यही उम्मीद करते हैं कि सचिन और सायली जल्द से जल्द एक दूसरे के साथ प्यार के बंधन में बंध जाएं। ABP news report.
भाई पुकार दिल से दिल तक, आप जानते हैं ना, ये एक नया सीरियल है जो जल्द ही आ रहा है टेलीविजन पर। टू बी प्रिसाइज 27 मई से शुरू हो रहा है। फिलहाल इसकी शूटिंग जयपुर में चल रही है, जहां और भी भीषण गर्मी है। तो देखिए सायली जो है किस तरह उन्होंने अपने स्पॉट दादा के लिए एक बहुत ही स्वीट जेस्चर किया, जिसको देखकर हमें भी नींबू पानी पीने का मन कर रहा है। नहीं, आप भी देखिए, आपका भी करेगा।
Lights, camera, rolling, action.
Hi hello नमस्ते, मेरा नाम है साइली और आज हम हैं जयपुर में। ये दादा स्पेशली, ये दादा भी और एक दादा है, हर एक छोटी छोटी चीज़ की हेल्प करते हैं हमारी कि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। आपके लिए आज मैंने बनाया है। कैसा बनाया पहले ये बताओ, सच्ची में सच सच बताओ, आप जितना अच्छा बनाते हो उतना बनाया है?
ये भगवान क्या जुल्म है।
आप जैसे बना बना के पिलाते वैसा है पक्का। फाइनली आज हम जयपुर में शूट कर रहे हैं। एज you see बहुत गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और येस, टीम का ये कहना है, हम सबका ये कहना है कि स्पॉट दादा हमारी बहुत हेल्प करते हैं। वो बेचारे हमें हर 5-5 मिनट में हमारे लिए छाता लेके आते हैं, पानी पिलाते हैं, नींबू पानी पिलाते हैं, हमें जो चाहिए वो पिलाते हैं, हमारा बहुत सारा ख्याल रखते हैं। सो अब एक छोटा सा इनिशिएटिव हम भी ले लेते हैं, इस कुछ स्पेशल करते हैं। सोचा कि हम आज स्पॉट दादा के लिए नींबू पानी बनाते हैं। सो चलो आज इस जर्नी में आप लोग भी हमारे साथ आइए, हम एंजॉय करते हैं काम। एक सेकेंड, इतनी गर्मी है कि हमें फैन की ज़रूरत है अभी। देखो मुझे तो, हमें जेन्युइनली नहीं पता, हम सीन में से टाइम निकाल के बहुत कुछ सीन चल रहे होते हैं तो ये सामान कहाँ होता है हमें जेन्युइनली नहीं पता। अब लेकर भी दादा ही आया है। दादा आपको पता है मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पे? आपके लिए नींबू पानी बना रही हूँ, आपके लिए बना रही हूँ, पियेंगे आप? हम बहुत एक्साइटेड थे आउटडोर आने के लिए और अभी जब हम आ गए हैं तो बहुत गर्मी, सबका ये कहना है कि बहुत गर्मी है, बहुत तकलीफ़ हो रही है, कोई खड़ा नहीं रह पा रहा है, चक्कर आ रही है। But trust me, I was lucky कि मेरा इधर शूट सुबह 6 बजे 7 बजे का मेरा पहला शॉट होता था और जल्दी पैकअप हो जाता था। 8 बजे से पहले मेरा पैकअप होता है या फिर मेरा शाम को शॉट होता है जब धूप कम हो जाती है। सो ये आज पहला दिन है मेरा कि इतनी कड़ी धूप में मैं शूट कर रही हूँ, बट ठीक है, it's fine, I having fun. आपके लिए आज मैंने बनाया है। और कहाँ है दादा, कैसा बनाया पहले ये बताओ। सच्ची में सच सच बताओ, आप जितना अच्छा बनाते हो उतना बनाया है? ये लीजिए, आज आपके लिए मैंने बनाया है नींबू पानी।
ये भगवान क्या जुल्म है।
कैसे बनाया है सच सच बताना। एक नंबर। हाय हाय दादा, कैसा बनाया पहले ये बताओ। आप जैसे बना बना के पिलाते वैसा है पक्का? फाइनली।
पहली बार ऐसा कुछ लुक है, कुछ अलग है, मुझे लगता है कुछ मेरे लिए भी एक चेंज है ये, एंड ऑडियंस के लिए तो ऑफ कोर्स होगा। सो एक बहुत प्यारी लड़की वेदिका नाम की आपसे मिलने आ रही है बहुत जल्दी सोनी टीवी पे। I am sure बहुत इंटरेस्टिंग शो होगा। मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग है कि कुछ तो अलग कर रही हूँ, कुछ नया दिखाने की कोशिश रहेगी मेरी। सो प्लीज़ शो ज़रूर देखिएगा। हम बहुत फ़न कर रहे हैं एंड I am sure अगर इस जर्नी में हम फ़न कर रहे हैं तो आप हमें देखकर बहुत एंजॉय करेंगे, आपको भी बहुत मज़ा आने वाला है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।